Akhil Bharatiya pharmacist association फार्मासिस्टों के हित के लिए निरंतर काम कर रहा है। ये देश का सबसे बड़ा संगठन है जो फार्मासिस्टों की आवाज़ लगातार उठाता रहता है, चाहे वो फार्मेसी एक्ट 1948 हो या फिर पीपीआर एक्ट 2015 हो। फार्मेसी काउंसिल में एग्जिट एग्जाम से लेकर ऑनलाइन रिन्यूअल और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया हो, इन सारी प्रॉब्लम से निजात दिलाया जा चुका है। लेकिन और भी कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनका सलूशन होना भी बाकी है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय शशि भूषण सिंह जी के द्वारा निरंतर ये प्रयास किया जा रहा है कि फार्मासिस्टों का शोषण ना हो और फार्मासिस्टों के जो हक हैं, जो अथॉरिटीज़ हैं, उनको मिल सकें। अखिल भारतीय pharmacist association हर ज़िले में मौजूद है और हर राज्य में मौजूद है। अगर आप अभी तक इस संगठन से नहीं जुड़े हैं तब आप अपने वहाँ के जिला अध्यक्ष या फिर प्रदेश अध्यक्ष से मिलकर अब संगठन से जुड़ सकते हैं। अगर आपको संगठन से जुड़ने में प्रॉब्लम आ रही है तब आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। काफ़ी सालों से फार्मासिस्टों की तैनाती सीएचसी, पीएचसी या फिर मेडिकल फील्ड में सरकार के द्वारा नहीं की जा रही है। इन सारी समस्याओं पर भी विचार किया जा रहा है और जितने भी फार्मासिस्टों का शोषण हो रहा है फार्मेसी काउंसिल में, उन सारी समस्याओं के निस्तारण के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। तो इसी संबंध में अभी एक मीटिंग की गई। राष्ट्रीय महासचिव विनीत कुमार सिंह जी के नेतृत्व में अखिल भारतीय pharmacist एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल द्वारा pharmacy council of India के नवनिर्वाचित अध्यक्ष श्री मोन्टू पटेल जी से मुलाकात की गई और इसके साथ ही उनको नई जिम्मेदारी हेतु शुभकामनाएं दी गईं एवं फार्मासिस्टों के हित के लिए विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की गई। शीघ्र ही उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल की ऑनलाइन नवीनीकरण पंजीकरण प्रक्रिया में होने वाली परेशानियों को दूर करने एवं प्रक्रिया को और आसान बनाने और कम समय में प्रक्रिया पूरी करने के लिए रजिस्ट्रेशन करने, रिन्यूअल देने पर चर्चा हुई, जिस पर pharmacy council of India के अध्यक्ष श्री मोन्टू पटेल जी द्वारा जल्द ही आदरणीय केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी को पत्र लिखकर कार्य पूर्ण कराने की बात कही। प्रतिनिधिमंडल में शामिल उत्तर प्रदेश कार्यकारिणी से उपाध्यक्ष रविकांत पाल जी, सचिव मुनीत त्यागी जी, वरिष्ठ साथी चंद्रपाल जी, इन सभी साथियों को अखिल भारतीय pharmacist एसोसिएशन की तरफ से धन्यवाद, जिन्होंने हमारी आवाज़ pharmacy council of India तक पहुंचाई और आने वाले समय में जितनी भी समस्याएं फार्मासिस्टों को हो रही हैं उनसे निजात दिलाने के लिए बात कही गई। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। अगर आप भी फार्मासिस्ट हैं तो आज ही जुड़िए हमारे Kutumb App से। एक एप्लीकेशन है, इस पर लाखों फार्मासिस्ट पूरे देश से जुड़े हुए हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं देते रहते हैं। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करिए और आज ही Kutumb App से जुड़िए।